दोस्तों यहाँ पर मेरे पास एक वीवो का मोबाइल है जिसमें चार्जिंग का प्रॉब्लम है, बोले तो चार्जिंग को एक्सेप्ट नहीं कर पा रहा। सबसे पहले मैं आपको चेक करके दिखा देता हूँ। यहाँ पर किसी भी मैं चार्जर को कनेक्ट कर लेता हूँ तो यहाँ पर देखिए कोई भी चार्जिंग का यहाँ पे आपको इंडिकेटर वगैरह शो नहीं करेगा। मोबाइल बिल्कुल ऑन है, बीस परसेंट पे आप देख सकते हैं चार्जिंग यहाँ पर बिल्कुल भी एक्सेप्ट नहीं कर पा रहा। अब वहीं पर मैं दूसरे मोबाइल को यहाँ पर लगाता हूँ तो आप देखेंगे कि चार्जिंग को एक्सेप्ट कर लेगा। तो यहाँ पर अब इसमें जैक का प्रॉब्लम है या फिर कचरा फंसा है, इस वजह से भी प्रॉब्लम हो सकती है। तो यहाँ पर अभी कंप्लीट इसको चेक करके आपको रिपेयर करना सिखाऊंगा। तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखना और चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करना। तो लाइक एम आज करेगा हमारा हंड्रेड लाइक का। अगर वीडियो पसंद आती तो लाइक ज़रूर करना। चलिए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों मोबाइल में जैक को रिप्लेस करने से पहले एक बार यहाँ पर इसके जैक को हम क्लियर करके देखेंगे। अगर ऐसे ही हमारा रिपेयर हो जाता है तो अच्छी बात है। असल में यहाँ पर कूड़ा कचरा वगैरह फंसा रहता है, मोबाइल के जैक में कचरा वगैरह फंसा रहता है, तो एक बारीक सी चिमटी लेके इसको आप इसको क्लीन कर सकते हैं। ध्यान रहे जैक टूटे वगैरह ना। कभी कभी कचरा फंसने की वजह से भी आपका प्रॉब्लम हो जाता है। आप देखते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम है। तो यहाँ पर क्लियरली यहाँ पर दिख नहीं पा रहा, वरना आपको दिखा देता मैं। इस जगह पे सबसे ज़्यादा कचरा वगैरह इसके रहता है, इसके अंदर साइड को। चलिए मैं इसको क्लीन करता हूँ जल्दी से। वैसे यहाँ पे जो इसके लास्ट के दो पॉइंट्स हैं इनको भी आप क्लीन करते हैं तो भी हमारा जो है प्रॉब्लम का सॉल्यूशन हो जाता है कभी-कभी। अगर नहीं होता है तो फिर हमें जैक को रिप्लेस करना ही है। वैसे मुझे इसमें जैक का प्रॉब्लम लग रहा है क्योंकि यहाँ पर जैक के अंदर का जो है पिन वगैरह मुझे हिलते हुए नज़र आ रहा, बोले तो टूटा हुआ नज़र आ रहा। चलिए एक बार ऐसे ही हम लोग लगा के चेक करते हैं, प्रॉब्लम का सॉल्यूशन हो जाता है तो अच्छी बात है, क्योंकि इसमें जैक तो टूटा है, इसको रिप्लेस करना ही पड़ेगा। तो यहाँ पर कोई भी हमें चार्जिंग वगैरह का शो नहीं कर रहा। चलिए इसको मैं खोल लेता हूँ। अब इसको हम रिपेयर करेंगे। दोस्तों इसको खोलने से पहले यहाँ पर सिम को, जो इसके सिम का ट्रे होता है उसको इजेक्ट कर लीजिए। उसके बाद इसका खोलना स्टार्ट कर दीजिए और एकाएक ढक्कन को आप खींचेगा मत। इसमें भी अभी एक प्रॉब्लम आपको बताता हूँ, कभी-कभी आ जाती है। एक बार ऐसे खोलने के बाद इसके जस्ट नीचे ये आपको देख रहे हैं, ये फिंगरप्रिंट का एक पत्ता रहता है, इसको आप आसानी से निकाल लीजिए। अगर आप खींचते हैं तो पत्ता टूटने की संभावना या फिर कटने की संभावना सबसे ज़्यादा रहती है, तो फिर ये आसानी से आपका खुल जाएगा। अब यहाँ पर हमारा नेक्स्ट जो काम होता है, जैक नीचे साइड को है तो नीचे साइड का ही हमने स्क्रू वगैरह सारा के सारा हमने ढीला करना होगा। अब उसमें हम लोग वोल्टेज चेक करेंगे। देखिए जैक का ही प्रॉब्लम है, ये अभी कंफर्म नहीं है क्योंकि कभी-कभी आईसी का भी फॉल्ट रहता है और कभी-कभी आपका कोई और चीज़ का भी फॉल्ट हो सकता है। तो अभी अब खोल के ही पता चलेगा कि क्या इसमें प्रॉब्लम है। जैक का प्रॉब्लम होगा तो सॉल्व आसानी से हो जाता है। जैक को रिप्लेस करने का जो तरीका है वो आपको मैं बता दूंगा, आपको पता भी होगा, कोई बात नहीं, लेकिन आपको अपना तरीका मैं, ओहो इसका जैक ही टूटा है। देखिए जरा सा हिलाने पे इसका जैक जो है हमारा बाहर को आ रहा है। देखिए आपने गौर नहीं किया होगा लेकिन आपको दिखा देता हूँ, ये देखिएगा आप, ये ये ढक्कन फंसे होने की वजह से जैक एक ही जगह अटका था, लेकिन यहाँ पर देखिए निकल ही चुका है बाहर को। तो ये प्रॉब्लम इसमें सबसे ज़्यादा आपको देखने के लिए मिल सकता है। और इसमें प्रॉब्लम क्या है देखिए, इसके सारे के सारे प्रिंट यहाँ पर टूट चुके हैं। तो चलिए इसका सॉल्यूशन आपको बताता हूँ मैं। इसके ढक्कन को मैंने खोल लिया है, तो यहाँ पर देख सकते हैं आप, जस्ट यहाँ पर इसके प्रिंट सारे के सारे टूट चुके हैं। बिल्कुल ये देखिएगा, इसके जितने भी प्रिंट थे सारे के सारे टूट चुके हैं। अब इसको हम जोड़ें कैसे, वन टू थ्री फोर फाइव। अब यहाँ पर हमें सिर्फ चार्जिंग का ही चाहिए, तो हम अगर ये प्रिंट टूटा है तो इसको हम देखिए कहाँ से ट्रेस करें। देखिए थोड़ा सा बचा है, हम यहाँ पर लगा सकते हैं, लेकिन अगर पूरा टूट गया हो, अगर आपके पास ऐसा फ़ोन आए जिसमें सारे के सारे प्रिंट टूट गए, अब उसका सॉल्यूशन हम कैसे करें, तो उसका आप जंपर किस जगह से ले सकते हैं आपको मैं बता देता हूँ। चलिए इसको मैं थोड़ा सा जूम करके इसके ट्रैक को मैं ढूंढने की कोशिश करता हूँ और आपको बता देता हूँ। आप कभी भी वीडियो में विजिट करते हैं तो आपको डायरेक्ट सॉल्यूशन मैं दे दूँगा। अब यहाँ पर मैं चाहता तो डायरेक्ट यहाँ पर जोड़ सकता, क्योंकि थोड़ी सी हमारी जो प्रिंट है बची हुई है। हो सकता है किसी ने ऑलरेडी इसमें काम कर रखा हो, क्योंकि ऐसे ही लग रहा है। फिर भी आपको बता देता हूँ कि वो कौन सा पॉइंट है जहाँ से हम प्लस का ले सकते हैं। अब यहाँ पर थोड़ा सा इसको कंटिन्यूटी में मैंने सेट कर लिया है। अब यहाँ पर देखिए, एक को तो मैं यहाँ पर लगा लेता हूँ, ठीक है। अब एक मैं यहाँ पर कोई एक एक ऐसा कंपोनेंट होगा जिसमें हमारा यहाँ पर यहाँ से ट्रैक गया होगा। अब ये अब ज़्यादातर कैपेसिटर गया होता है, क्योंकि फिल्ट्रेशन के लिए कैपेसिटर का ही ज़्यादातर यूज होता है। तो अब कैपेसिटर एक तो यहाँ पर दिख रहा है, क्योंकि यहीं पर इसका होना चाहिए, तो बिल्कुल यहाँ पर इसका फाइंड हमें हो चुका है। अब ये हुआ होगा हमारा नेगेटिव का, तो यहाँ से हम नेगेटिव लेंगे, तो ये हमारा नेगेटिव का और ये है हमारा, सॉरी ये हमारा पॉजिटिव का। तो यहाँ से जो नेगेटिव होगा, देखिए ये जो नेगेटिव है ये ग्राउंड से कनेक्टेड रहता है। यहाँ पर देखिए ये ग्राउंड से कनेक्टेड है आपका, ये देखिए एक मिनट आपको फिर दिखाता हूँ। ये देखिए ग्राउंड से कनेक्टेड है, ये ग्राउंड से कनेक्टेड कनेक्टेड है, ये थोड़ी सॉरी ये नहीं ग्राउंड से कनेक्टेड, ये होगा ग्राउंड से, ये पूरा ग्राउंड का ही एरिया रहता है। आप नेगेटिव को तो कहीं से भी ग्राउंड से उठा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जो आपका पॉजिटिव का टूट जाए तो आप इस कैपेसिटर से, ये जो कैपेसिटर जस्ट ये वाले कैपेसिटर से देखिए, जस्ट इसके इस तरफ से यहाँ तरफ देखिए, इस तरफ, इस तरफ तो ग्राउंड का है, इस तरफ से आप जंपर उठा के आप पॉजिटिव में दे दीजिए। अब यहाँ पर देखिए जो जैक यहाँ से उखड़ा हुआ था उस पर भी हम लोग एक बार इसको क्लीन कर लेता हूँ, जिसके प्रिंट इसमें टूटे हैं इसको क्लीन कर लेता हूँ एक बार, देखिए क्लीन कर लेता हूँ। और यहाँ पर इसमें भी चेक कर लूँगा कि जैक की कंडीशन क्या है। जैक अगर बिल्कुल ओके कंडीशन में रहता है तो इसी जैक को हम लोग जोड़ लेंगे, क्योंकि यहाँ पर दूसरा जैक ऐसा वाला है नहीं मेरे पास, क्योंकि जुगाड़ करके लगाने में फिर ऐसा होता है बार बार टूट जाता है। इसके खांच जस्ट वैसे ही बने हैं तो इसको ही हम फिट कर लेंगे। पहले इसको मैं क्लीन कर लेता हूँ।
तो इस जैक को मैं क्लीन कर चुका हूँ। अब यहाँ पर देखिए इसमें हम लोग चार्जर को कनेक्ट करके इसमें हम लोग देखेंगे कि जैक हमारा सही है कि ख़राब है। मल्टीमीटर को मैंने 20 की रेंज पे सेट कर लिया, आप देख सकते हैं, एक मिनट, 20 की रेंज पे सेट कर लिया है। अब इस जैक में मैं चार्जर को कनेक्ट करूँगा और यहाँ पर देखेंगे कि हमारा जैक रीडिंग दे रहा है कि नहीं। अगर ख़राब होगा तो रीडिंग नहीं देगा और ओके रहेगा तो रीडिंग देगा। अब यहाँ पर देखिए, एक मिनट, इसको मैं इधर पे कनेक्ट करता हूँ, सॉरी पॉजिटिव का ये है तो इधर पे कनेक्ट करता हूँ और नेगेटिव का यहाँ पर कनेक्ट करूँगा। तो देख सकते हैं जैक से हमारी रीडिंग कितनी आ रही है, बिल्कुल पाँच साढ़े पाँच, जितना चार्जर आउटपुट देता है उतनी रीडिंग आ रही है, मतलब जैक बिल्कुल ओके है। अब यहाँ पर इसको हम जोड़ेंगे। दोस्तों जैक को तो मैं क्लीन कर चुका हूँ। अब इस बोर्ड की बात करूँ, यहाँ पर देखिए एक चीज़ आपको बता देता हूँ। यहाँ पर अगर आप यूएसबी के भी कनेक्ट करना चाहते हैं तो ये जो प्रिंट टूटा है इसके जस्ट ऊपर छोटे छोटे जो पॉइंट बने हैं इनसे भी आप उठा सकते हैं। किसका, जो डी पी डी एम के होते हैं, जो डाटा पॉजिटिव और नेगेटिव वगैरह के रहते हैं, जिससे आप यूएसबी वगैरह ओटीजी वगैरह कनेक्ट कर सकते हैं। अगर कनेक्ट करते हैं ओटीजी का काम है तो आप इसमें कनेक्ट कर लीजिए, अगर ओटीजी का काम नहीं है तो आप कनेक्ट मत कीजिए, कोई बात नहीं, चार्जिंग वाला भी कनेक्ट कर लीजिए। वैसे ऊपर पॉइंट बने हैं, इनको भी हम कनेक्ट ऐसे कर लेंगे। थोड़ा सा, हाँ बिल्कुल ये ओके है, कोई दिक्कत नहीं है। मैं यहाँ पर कनेक्ट करूँगा, साथ में एक जंपर भी मैं इधर तक दे दूँगा, क्योंकि यहाँ पर हो सकता है कभी टूटे वगैरह या हिल जाए तो जंपर हमारा थोड़ा बहुत इसमें हेल्प कर लेगा। तो जंपर वगैरह भी मैं डाल दूँगा ताकि थोड़ा सा अच्छी तरीके से वर्क कर पाए। यहाँ पर इसको मैं अच्छी तरीके से सोल्डरिंग करूँगा, क्योंकि सोल्डरिंग हमने कच्ची डाली तो फिर दिक्कत आ सकती है। तो सोल्डरिंग जो होगी हमारी इसमें मजबूत रहेगी और चारों के चार जो लेग हैं इनको अच्छी तरीके से हम लोग यहाँ पर बैठा लेंगे। चलिए फिर इसमें जैक की हम सोल्डरिंग करते हैं। थोड़ा सा पेस्ट हम सभी इसके लेग पे लगा लेंगे और इधर भी लगा लेंगे। पेस्ट से मजबूती आती है, पेस्ट लगाना मत भूलिएगा। अब यहाँ पर पेस्ट लगाने के बाद मैं बड़े वाले आयरन से ही करूँगा। अगर आपके पास एम डी है तो एस एम डी से भी कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। वैसे ये काम आयरन से ही होता है। इसको मैंने सोल्डरिंग कर लिया है और इसकी सारी की सारी लेग अच्छी तरीके से बैठा दूंगा, उसके बाद अच्छी तरीके से सोल्डरिंग हमारी होगी। इसको थोड़ा सा मैं, हाँ बिल्कुल अब फिक्स बैठ चुका है। तो अब मैं सारी की सारी लेग इसकी सोल्डरिंग, एक मिनट एक मिनट एक मिनट, हाँ थोड़ा सा गड़बड़ नहीं होनी चाहिए, काम मजबूती वाला हो तो हमारा हमेशा टिकता है। अगर आप कच्चा काम करेंगे तो फिर आपको शिकायत का मौका मिल सकता है। तो चलिए फिर अब इसकी दूसरी टांग पर सोल्डरिंग करते हैं। इसको प्रेस करके ही आप सोल्डरिंग कीजिएगा। चलिए ये भी हमारा सोल्डरिंग हो चुका है। थोड़ा सा हम वेट करेंगे, हाँ सेट हो चुका है। अब इसकी इस तरफ की टांग में हम सोल्डरिंग करेंगे। आपको थोड़ा सा और क्लोज में दिखाऊं तो चलिए अब यहाँ पर थोड़ा सा मैं इसमें रांगा लगा लेता हूँ। तो प्रेस करके आप सोल्डरिंग कीजिएगा, थोड़ा सा प्रेस कीजिएगा तब आप इसमें सोल्डरिंग कर लीजिए।
भर भर के सोल्डरिंग मत कीजिए, दिक्कत हो सकती है। तो उतना ही इसमें पेस्ट आप मटेरियल डालिए जितना इसमें ज़रूरत है। ये अच्छी तरीके से सोल्डरिंग हो चुका है और फिक्स हो चुका है। तो यहाँ पर देखते हैं बिल्कुल फिक्स यह हो चुका है। अब इसके अंदर की टांग जो है इनको भी हम सोल्डरिंग करेंगे और ऊपर से मैं एक जंपर भी डालूंगा साथ में। जंपर आप चाहें तो डाल सकते हैं, नहीं चाहें तो कोई बात नहीं, मत डालिए, आपकी इच्छा है। तो थोड़ा सा इसमें पेस्ट लगा लेता हूँ। अब यहाँ पर मैं इसको सोल्डरिंग कर लेता हूँ। तो प्लस वाला सोल्डरिंग हो चुका है और साथ में जितने भी थे इनको भी मैं आगे सोल्डरिंग कर लेता हूँ। जो डी पी डी एम जो भी है बताया था आपको मैंने, उसमें मैंने सोल्डरिंग कर लिया है। अगर जंपर की बात करूँ तो पॉजिटिव में जंपर की ज़रूरत नहीं है, पॉजिटिव की लेग बढ़िया है। नेगेटिव में थोड़ा सा मैं जंपर कर लूँगा, जो नेगेटिव का है उसमें जंपर करके बढ़ा लूँगा, उसको ग्राउंड से कनेक्ट कर लूँगा जंपर लगा के, क्योंकि उसकी लेग जो है थोड़ा सा छोटी मुझे लग रही है। तो नेगेटिव में मैं जंपर करके उसकी जो जंपर रहेगा आगे मैं बढ़ा लूँगा। तो जंपर वायर के लिए इस टाइप का जो जंपर वायर आता है इसका भी यूज़ कर सकते हैं। ये नहीं है तो किसी भी ख़राब आप ट्रांसफार्मर की वायर को उठा लीजिए, जो छोटे छोटे आपके एस एम पी एस वगैरह में ट्रांसफार्मर आते हैं उनकी वायर भी आप उठा लीजिए, कोई बात नहीं, वो भी जंपर का ही काम करती है, वो भी कोडिंग युक्त होती है पूरी आपकी। तो यहाँ पर मैंने एक ग्राउंड का उठा के यहाँ पर कैपेसिटर के इस ओर को जंपर दे दिया है, क्योंकि यहाँ पर जंपर दूंगा ग्राउंड पे तो यहाँ पर स्पीकर का भी पॉइंट रहता है, तो यहाँ पे जंपर ना देके मैंने इधर पे जंपर दे दिया है। अब चाहे तो आप डी पी डी एम का भी कनेक्ट कर सकते हैं, मैं ये बाद में कनेक्ट कर लूँगा। पहले यहाँ पर चार्जिंग का देख लेता हूँ, हमारे चार्जिंग का प्रॉब्लम सॉल्व हुआ कि नहीं। बैटरी के जो कनेक्टर्स मैंने निकाले थे उनको मैंने लगा लिया है, और ये क्या है डिस्प्ले नीचे पत्ते का है, इसको भी मैं लगा लेता हूँ। अब मैं यहाँ पर टेस्ट करता हूँ, उसके बाद अगर सक्सेसफुल नहीं होता तो फिर अगला स्टेप यहाँ पर फॉलो करूँगा। तो चलिए इसको मैं कनेक्ट कर लेता हूँ, अब देखते हैं, वेट करते हैं। चलिए, अगर चार्जिंग उठाता है तो अच्छी बात है, नहीं उठाता तो फिर इसका अगला स्टेप हम, हाँ उठा दिया इसने चार्जिंग, यहाँ पर आप देख सकते हैं, आपको दिख रहा है कि नहीं? हाँ देखिए इसका बैटरी चार्ज होना स्टार्ट कर रहा है। तो इस तरीके से हम किसी भी मोबाइल के चार्जिंग के प्रिंट को फॉलो करके या फिर प्रिंट टूटने पर उसको आसानी से रिपेयर कर सकते हैं। पास ये मोबाइल आता है तो आपको मैंने ज़्यादा मशक्क़त ना करते हुए सीधे ही बता दिया कि आप इसके प्लस के पॉइंट को उठा के आप इस कैपेसिटर के दाहिने हाथ से ले सकते हैं और बाएं हाथ से ग्राउंड का ही है। ग्राउंड तो ऐसे ही फाइंड कर लेंगे आप, जहाँ पे कंटिन्यूटी मारी वहीं पे ग्राउंड आप समझ के उसको उठा लेंगे। प्लस का बता दिया, इस कैपेसिटर से आप उठा लीजिए, बाकी आपका जो है चार्जिंग का प्रॉब्लम आसानी से सॉल्व हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं चार्जिंग करना स्टार्ट कर रहा है। अब मैं इसको जो अदर इसके यूएसबी वगैरह के हैं वो आसानी से मैं जंपर वगैरह कर लूँगा। बाकी जो चार्जिंग का सॉल्यूशन था वो आपको मैंने बता दिया। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, शेयर करना, चैनल पर नहीं है तो सब्सक्राइब जरूर करना। आज के लिए बस इतना ही। जानकारी अच्छी लगी तो इसको शेयर ज़रूर करना। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।